कोई दीवा न कहता है, कोई पागल समझता है, मगर धर्ती की बेचेनी को बस बादल समझता है मैं तुझसे दूर कैसा हूँ, तुम मुझसे दूर कैसी है अब दिल धर्के तो से तालियों में बदलना मैं तुझसे दूर कैसा हूँ, तुम मुझसे दूर कैसी है ये तेरा दिल समझता है, या मेरा दिल समझता है ये तेरा दिल के महबत एक एहसासों की पावन सी कहानी है कि मुहबत एक एहसासों की पावन सी कहानी है कभी कभी रादिवाना था कभी मीरा दिवानी है यहां सब लोग कहते हैं मेरी आखों में आशु है यह पंक्त सुनना और आप तक पहुँच जाए तो सुचित करना यहां सब लोग कहते हैं मेरी आखों में आशु है जो तु समझे तो मोती है जो ना समझे तो पा alma है जो तु समझे तो मोती है और एक बात और धान से सुनना आप उस दोर में हैं जब आप विशिश्ट हैं जीवन को इस तरह जीना कि कोई मिले कभी तो खुद से नजर मिला सको गालिब ने कहा ये गालिब का शहर है दिली किसी से मिलने पर शेर सुनना बड़े शायर का मत पूच के क्या हाल है मेरा तिरे आगे मत पूच के क्या हाल है गालिब ने कहा मत पूच के क्या हाल है मेरा तिरे आगे तू देखे क्या रंग है तेरा मेरे आगए तब पंक्तिया सुनना कि समंदर पीर का अंदर है लेकिन रो नहीं सकता लड़कों की खास दा चाहिए मुझे इस पर समंदर पीर का अंदर है लेकिन रो नहीं सकता ये आसु प्यार का मोती है इसको खो नहीं सकता ये आशू प्यार का मोती है इसको खो नहीं सकता मेरी चाहत को दुलहन तू बना लेना मगर सुन ले और जो खुद्दार लोग नों की तालिया लेहर दिखाई दे हैं मेरी चाहत को अपना तू बना लेना मगर सुन ले जो मेरा हो नहीं पाया वो तेरा हो नहीं पाया जो मेरा हो नहीं पाया और एक मुक्ता कावड सुनिये इसके बाद में कविता पढ़ता हूँ प्रेम में जैसा गजेंदर सोलंकी ने बताया भारत बड़ा हिपोक्रेट देश है प्रेम हिंदुस्तान में एक ऐसा विश है जिसमें खेवत ध्योरी की क्लास चलती है मैं आपको चार पंक्तियां बढ़ा थे सुनेगा चार पंक्तियां और ये बिल्कुल मस्दी की पंक्तियां है बरसो प्रेम लिखने के बाज जिदि आप प्रेम करें तो क्या दिक्कत आती है देश में सुनेगा कि ब्रमर कोई कुमददनी पल मस्दी के साथ सुनना और मैं जो सुनना चार रहा हूँँ पौँचना वर्ना सिलिप हुझतिया वाद ब्रमर कोई कुमदनी पल मचल बैठा तो हंगामा हमारे दिल में कोई ख्वाब पल बैठा तो हंगामा अभी तक ढूब कर सुनते थे सब किसा महवत का मैं किसे को हकीकत में बदल बैठा तो हंगामा मैं किसे को हकीकत में बदल बैठा तो